यूपी के फतेहपुर जिले के किसनपुर थाना छेत्र में कूडे के ढेड़ से निकली चिंगारी ने तबाही मचा दी जिससे तीन घरों में भी सड़ाग लग गई और लाखो रुपय की ग्रहस्ति का समान जल कर खाक हो गया आग की लप्टो को देखकर मौके पर पहुँचे ग्रामीडों ने इस घटना की सूचना अस्थानिय पुलिस वाफ फायर विक्रेट को दी जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने ग्रामीडों की मदद से काफी मसकत के बाद आग पर काबू पाया लेकिन तब तक एक महिला वा तीन मवेसी जल गए और एक महिला सहित मवेसी की मौके पर दर्दनाक मौत हो गई वहीं घटना के बाद पुलिस ने डिडबादी का पंचनामा करते हुए पोस्माटम के लिए भेज दिया है घटना के बाद मौके पर पहुँची राजस्व टीम समेत आलाधिकारियों ने नुकसान का जाजा लेते हुए पीडित परिवार को हर संभव मदद का आस्वासन दिया है इसमें जलती जलते तीन-चार घर जल गए और एक महिलक जान चली गई तो पढ़िया डिलते समय अच्छा पढ़ियों कोई जान नहीं पाई आग बुजाने के चक्कर में तो आग उधर से लगी थी किया हां उधर से लगी जलते जलते आई इधर भी सब उजहा रह से लगी तो इधर यह साइड बेए इधर उबने आई थी यहां पर बहुंधा आपर आप्सी जन मिला नहीं उनको हम झाल अच्छा जानवर कितने जलें थी न जानवर एक जल गए एक दम से हां और डो जाज अच्छा पर बगी यह सब जल गया उधर भी जल गया उधर पू सूचना आपने किसको दी चौकी में परदान जी लगाए लेकपाल पास गए तो कौन-कौन यहां पर अधिकारी आए थे चौकी भी इंचार्ज आए थानिस भी आए हाँ जिलाब सब्सक्राइब लेकपाल भी आए तो बोड़ी अभी कहां है बोड़ी चली गई गोड़ोरा थाना किसंदपूर में के तीन घरों में आग लग गई जिसमें गुड़िया के मकान की चपर के नीचे तीन भैसे बंदी थी उसको खोलने के लिए गई दो भैसे खोल दी थी तीसर की खोलते समय जलता हुआ चपर उसे सर पर गिर गया जिससे उसे मौके पर ही मित्व हो गई है मौके पर एसो किसंदपूर और मेरे द्वारा घटनास्त निच्ण किया जा रहा है तो अन्विधी कारवाई की जा रही है नाव 44 के लिए फटेहपूर से बबलू सिंग की की लाई जा खर एसो क्वार पुर्ण हर बारा यार रहा है तो